i3wm। अगर तुमने कभी पहले यूज़ करने का ट्राई किया है और इस वीडियो में हम उसे यहाँ से यहाँ तक ले आएंगे। तो मैं यहाँ पर ubuntu 24.04 का यूज़ कर रहा हूँ। अगर तुम कोई और भी सिस्टम यूज़ कर रहे हो तो भी ये उस पर भी वर्क करेगा। सिर्फ installation हो सकता है थोड़ा अलग हो, बट उतना तो तुम कर ही लोगे। हाँ, विंडोज़ को काउंट मत करना। तो सबसे पहले रिपोजिटरीज को अपडेट करके i3 को इंस्टॉल कर लेना। अब लॉग आउट या रीस्टार्ट करके सेशन को i3 पे सेट कर दो और लॉगिन। अब जो लोग i3 को पहली बार देख रहे हैं सोच रहे होंगे ये क्या ब्लैक स्क्रीन है, वॉलपेपर कहाँ है, क्या बकवास है। बट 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 थोड़ा रुको, इसको यहाँ से यहाँ तक पहुँचाने के लिए ये वीडियो ही काफ़ी है। अब यहाँ पर i3 एक कॉन्फ़िग फाइल जनरेट करेगा और हाँ, i3 का पूरा कॉन्फ़िगरेशन सिर्फ एक टेक्स्ट फाइल बेस्ड होता है। यहाँ पर हमें एक की सेलेक्ट करना है जो बोल सकते हो तुम मेन, सुपर या लीडर की होगा। ये विन या एल्ट हो सकता है, मैं विन ही रहने दूंगा। आगे कुछ करने से पहले एक प्रॉब्लम है। यहाँ देख सकते हो ये बार का साइज़ सिर्फ इतना ही है और इतना ब्लैंक स्पेस है। अब शायद सही से दिखे। तो, तो प्रॉब्लम ये है कि अभी डिस्प्ले का साइज़ बाय डिफ़ॉल्ट कुछ तो सेट है जो हमारे मशीन के डिस्प्ले साइज़ से मैच नहीं हो रहा है। तो इसे सही करने के लिए एक्स रेंडर टूल का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ देख सकते हो ये करंट डिस्प्ले एंड ये उसका डिस्प्ले साइज़ है, बट इसे चेंज करने के लिए एग्जीक्यूट करो X render dash dash output display का नाम जो यहाँ से कॉपी कर लो, डैश डैश मोड और जो भी तुम्हारे स्क्रीन का साइज़ है वो इसमें से देखकर सेट कर दो। डिस्प्ले तो सही हो गया, बट ये ब्लैक ब्लैक क्यों आ रहा है, इसे भी सही करते हैं। और हाँ, ये विंडो कैसे ओपन हो रहा है, कैसे क्लोज, सब बताऊंगा ये ब्लैक होल को सही करने के बाद। तो पहले हम नाइट्रोजन को इंस्टॉल करेंगे। अब नाइट्रोजन और जिस भी फोल्डर में तुमने वॉलपेपर को स्टोर करके रखा है उसका पाथ दे दो। वॉलपेपर को सेलेक्ट करके अप्लाई कर दो। अब थोड़ा सही लग रहा है, बट ये चेंजेस टेम्परेरी है। मतलब अगर मैं लॉग आउट करके वापस लॉग इन करूं सब फिर से ब्लैंक। तो क्या हमें हर बार ऐसे ही सेटअप करना पड़ेगा? बिल्कुल नहीं। जैसे मैंने पहले ही बताया था, i3 अपनी सभी कॉन्फिग्स एक फ़ाइल में स्टोर करता है, तो हम उस फाइल को ही चेंज कर देंगे जैसे हमें चाहिए वैसे।
उस फाइल को कोई भी एडिटर से ओपन कर लो, मैं विम का यूज़ करूँगा। एक minute, vim is not installed, sudo apt install vim dash y. अब यहाँ पर जैसे मैं लिख रहा हूँ वैसे लिखो, एक मिनट में एक्सप्लेन करता हूँ यहाँ क्या हो रहा है। Execute dash dash no startup I D और कमांड जो हमने यूज़ किया था स्क्रीन का साइज़ सही करने के लिए। अब लॉग आउट करके वापस लॉगिन किया तो डन। सेम ऐसे ही वॉलपेपर के लिए भी करेंगे। अब और आगे बढ़ने से पहले थोड़ा i3 basics देख लेते हैं। तो टर्मिनल को ओपन करने के लिए मोड और एंटर, किसी भी ऐप को क्लोज करने के लिए मोड को मैं विन ही बोलूँगा क्योंकि मेरा मोड की वही है, विन शिफ्ट क्यू। और जो लॉगआउट कर रहा था उसके लिए विन शिफ्ट ई। ये सब तुम्हें रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है, यूज़ करते करते आदत हो जाएगी। और ये सब कीज़ कहीं जादू से नहीं आ रहे हैं, बट जो i3 को कॉन्फ़िग फाइल है वही सब डिफाइंड है, तुम उसे चेंज कर सकते हो, बट क्यों ही करना है, डिफ़ॉल्ट बेस्ट है वही यूज़ करो। अब ये तो मैंने एक दो बताए, ऐसे बहुत से हैं जैसे बाय डिफ़ॉल्ट ऐप हॉरिजॉन्टल में स्प्लिट होते हैं, उसे वर्टिकल में करने के लिए विन we, फिर जो ऐप तुम्हें यूज़ करना है वो ओपन कर लो। ऐसे विंडोज़ को रिसाइज करने के लिए विन are, फिर एरो की से रिसाइज कर सकते हो। और हाँ, एरो कीज की जगह तुम जे के एल सेमीकॉलन को भी यूज़ कर सकते हो। अब जिन लोगों ने विम यूज़ किया है उन्हें ये पता होगा, अगर नहीं भी है तो कोई बात नहीं, एरो की ही यूज़ करो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट है और i3 provide करता है, रीलोड। तुम i3 को विंडोज़ शिफ्ट आर प्रेस करके रीलोड कर सकते हो। अब जो मैंने यहाँ एग्जीक्यूट और एग्जीक्यूट ऑलवेज अलग-अलग किया था तो इससे ही रिलेटेड है। एग्जीक्यूट मतलब जब i3 session start होगा, मतलब जब तुम लॉगिन करोगे तब सिर्फ वो एक बार ही उस कमांड को एग्जीक्यूट करेगा, उसके बाद नहीं। बट एग्जीक्यूट ऑलवेज में लॉगिन पर तो होगा ही, उसके साथ साथ जब तुम i3 को रीलोड करोगे तब वो वापस एग्जीक्यूट होगा, बट एग्जीक्यूट में ऐसा नहीं होगा। अब क्योंकि स्क्रीन का साइज़ हमें एक बार ही सेट करना होता है, इसलिए सिर्फ एग्जीक्यूट, बट वॉलपेपर तो चेंज भी कर सकते हैं ना, इसलिए एग्जीक्यूट ऑलवेज, ताकि चेंज करने पर रीलोड करके हम वॉलपेपर को अप्लाई कर सकें। अब तुमने इंट्रो में ये वाला बार देखा होगा, बट यहाँ तो कुछ ऐसा है, तो इसे भी सही कर लेते हैं। इसके लिए हम पॉलीबार को इंस्टॉल करेंगे और रन आ गया, बट हम इसे ऐसे तो रन नहीं करेंगे ना, हाँ कॉन्फ़िग फाइल में सेट कर देंगे।
और रीलोड आ गया। बट एक प्रॉब्लम अभी भी है, अगर मैं फिर से रीलोड करूं तो वापस एक और आ गया। ऐसे ही जितने बार रीलोड करूंगा उतने बार एक और ऐड होता जाएगा। इसे सही करने के लिए जब हम पॉलीबार को कॉल कर रहे हैं, जस्ट उसके ऊपर जो पहले से पॉलीबार है उसे किल कर देंगे। मतलब अगर कोई पॉलीबार का इंस्टेंस पहले से रनिंग में है तो ये उसे किल कर देगा और फिर न्यू पॉलीबार को एग्जीक्यूट कर देगा। अब रीलोड करें तो एक ही है। और क्योंकि अब ये दूसरे बार की हमें ज़रूरत नहीं, तो फाइल के एंड में कुछ ऐसा कोड तुम्हें मिलेगा, तो इस बार को एग्जीक्यूट करने के लिए यूज़ होता है। उसे डिलीट या कमेंट कर देना और गायब। बट अभी ये पूरा सही नहीं है। अगर मैं ऐसे ही बार बार रीलोड करूं तो ये बार बार नहीं आ रहा है। इनफैक्ट अगर लॉग आउट करके लॉग इन करूं तो भी नहीं है। बट इस इशू को फिक्स करने के लिए मुझे Github पर यह स्क्रिप्ट मिला। किसी ने ये पूछा था तो आंसर में फिक्स करने के लिए ये स्क्रिप्ट था, तो इसी को हम कॉपी करेंगे और कॉन्फ़िग में जाकर एक स्क्रिप्ट्स फोल्डर बनाएंगे। अब polybar dot S H नाम से एक फाइल, और यहाँ वो स्क्रिप्ट को पेस्ट कर देंगे और फाइल को सेव और एग्जीक्यूटेबल परमिशन दे देना। अब अब i3 के कॉन्फ़िग में जाकर डायरेक्ट पॉलीबार को कॉल करने की जगह हम उस स्क्रिप्ट को कॉल करेंगे। और हाँ, यहाँ तुम कोई भी कस्टम स्क्रिप्ट को कॉल कर सकते हो। अब रिलोड करके देखते हैं, हो गया सही। नेक्स्ट हम इस टर्मिनल को चेंज करेंगे। ये स्टेप टोटली ऑप्शनल है, इसका i3 से कोई लेना देना नहीं है। बट मैं ये टर्मिनल की जगह एलेक्रिटी यूज़ करूँगा, तो जल्दी से उसे इंस्टॉल और फिर रन। बट जब हम विन एंटर प्रेस करेंगे तो यही वाला ओपन होएगा जो हमें नहीं चाहिए। तो कॉन्फ़िग में जाकर इस टर्मिनल की जगह एलेक्रिटी को ऐड कर देंगे। Save, exit and reload, win enter, done. अब इसका लुक सही करते हैं। उसके लिए डॉट कॉन्फ़िग में जाकर एलेक्रिटी नाम का फोल्डर बना लो और उसके अंदर ये फाइल। अब यहाँ पर कुछ ऐसे विंडो, ये बेसिकली बता रहा है कि ये कॉन्फ़िग पूरे विंडो के लिए है। अब उसके बाद पैडिंग डॉट एक्स टेन और पैडिंग डॉट वाई टेन। अब फाइल को सेव करके टर्मिनल को क्लोज कर दो और वापस ओपन करो। देखो अब यहाँ स्पेस है।
इसे तुम अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हो। इसके बाद ओपेसिटी को भी 0.8 सेट कर देंगे, बट अभी ये वर्क नहीं करेगा क्योंकि अभी हमने कोई कॉम्पोजिटर इंस्टॉल ही नहीं किया है। अब क्योंकि कॉम्पोजिटर का काम ही है कि ऐप्स को कैसे डिस्प्ले या शो करना है, जैसे एनिमेशन, ट्रांजिशंस, ये सब देखना। अब क्योंकि वही नहीं है तो नहीं हो रहा है, इसलिए अब हम पाइकॉम को इंस्टॉल करेंगे जो एक कॉम्पोजिट मैनेजर ही है। अब पाइकॉम को रन करेंगे तो हो गया ट्रांसपेरेंट। अब क्या, बस इसे कॉन्फ़िग में सेट कर देंगे, सेव, लॉग आउट और लॉग इन, डन। ट्रांसपेरेंट तो हुआ बट ब्लर नहीं है। उसके लिए कॉन्फ़िग में जाओ और पाइकॉम डायरेक्टरी क्रिएट करके picom dot conf file open कर लो। अब यहाँ पर थोड़ा कॉन्फ़िगरेशंस, इसमें ज़्यादा डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है, इतना समझ लो ये बैक एंड जी एल एक्स से हम ये बता रहे हैं कि ओपन जी एल का यूज़ करें। ओपन जी एल क्या है वो तुम सर्च कर लेना। अब ये थ्री तो तुम्हें पढ़कर ही समझ गया होगा, नहीं भी समझा तो कॉपी पेस्ट कर दो, इसमें उतना कुछ है नहीं। फिर से लॉग आउट और लॉग इन, ब्लर भी हो गया। और हाँ, अगर तुम्हें चाहिए तो तुम कॉर्नर को राउंडेड भी कर सकते हो इस ऑप्शन से। मुझे वो सही नहीं लग रहा है तो मैं वो नहीं कर रहा हूँ। अब बस ये टॉप का टाइटल बार रिमूव करना है। उसके लिए i3 के कॉन्फ़िग ओपन कर लो और फाइल के एंड में आ जाओ। अब न्यू विंडो नन सेट कर दो। सेव करके रीलोड किया तो टाइटल बार गायब, बट देख सकते हो कुछ तो मिसिंग लग रहा है। तुम्हें ये सही लगे तो ठीक है, बट मैं थोड़ा विंडोज़ के बीच में स्पेस दूंगा। तो फिर से कॉन्फ़िग में जाकर इनर गैप और आउटर गैप सेट कर देंगे। अब सेव और रीलोड करेंगे तो देखो स्पेस आ गया। इसे भी तुम अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब विंडो पर थोड़ा बॉर्डर भी दे देते हैं, देखो अब सही लग रहा है। सब तो ठीक है, बट ये i3 का ऐप लॉन्चर देख रहे हो, जिससे तुम विंडो डी करके यूज़ कर सकते हो। तो हम इसकी जगह इसे यूज़ करेंगे। उसके लिए गूगल पर जाओ और यू लॉन्चर सर्च करो। अब फर्स्ट लिंक पर क्लिक कर दो, थोड़ा नीचे आ जाओ। क्योंकि मैं ubuntu का यूज़ कर रहा हूँ तो ये कमांड कॉपी करके एग्जीक्यूट कर दूंगा। अब यू लॉन्चर एग्जीक्यूट करेंगे और फर्स्ट टाइम इस आइकन पर क्लिक करके लॉन्च एट लॉगिन कर देना। उसके बाद तुम जैसे ही कंट्रोल स्पेस प्रेस करोगे और डन।